Hello, welcome, let's discuss class 11, miscellaneous exercise of chapter 2, question number 11, so question है, let f be the subset of z to z, defined by f is equal to, f दिया हुआ है इतना, is f is a function from z to z, तो बताना है क्या z, f जो है function होगा, z to z का justify your answer, so चले करते हैं, इससे पहले बताना जाएंगे कि class 11 के playlist बने हुए है, इसमें से chapter के और इससे previous relation and function के question किये हुए है, नहीं दिखाया है, तो जाकर एक बर चलुआ है, विजिट कीजी, और important question के, विजिट कीजी, और D, triple S, B के set chapter के discuss किये हैं, उसके भी playlist बने गया है, so जाकर एक बर चेक कीजी, चले करते हैं, तो हमेश बताना है कि is f is a function from z से z, मतलब की f जो है function है क्या, तो चले हम लोग करके देखते हैं, तो हमें पता है कि पहला वाला जो element होता है, वो x होता है, दूसरा वाला जो element होता है, वो y होता है, ठीक है, इतना पता है, ठीक है? तो हम function show करने के लिए, हमें पता है कि जो pre image होता है, उसका एक ही image होना चाहिए, एक unique image होना चाहिए, तब ही वो function होता है, तो हम लोग एक एक value पुट करके देखेंगे, कि ये function, जो भी image दिया हुआ है, वो unique है कि नई, ठीक है, जो भी image जाएगा हम लोगा, वो unique image आ रहा क नई, ओके, तो देखिए यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं क्या, हम लोग ले लेते हैं ये x और ये y, ठीक है, तो x क्या है, तो x जो दिया हुआ है वो a b, और b क्या हो गया, a plus b, अब कोई भी a और b का value कुछ भी ले ले लिजे, यहाँ 1 ले लेते हैं, और b में भी 1 ले ले ठीक है, तो x हमारा क्या निकला, x हमारा निकला 1 into 1, और 1 into 1 क्या होता है, ठीक है, इसी तरह जब हम लोग y निकालेंगे, तो y क्या जाएगा, a1 था, तो 1 plus 1, क्या हो गया, 2, ठीक है, अब दूसरा नमबर लेते हैं, a के प्लेस पे minus 1, और b के प्लेस पे भी minus 1, ठीक है, तो x क्या निकलेगा हमारा minus 1 into minus 1, इसका मतलब क्या निकला हमारा, minus minus plus हो गया, 1 नहीं निकला, ठीक है, इसी तरह जब y निकालेंगे, तो y क्या निकल रहा हमारा, minus 1 plus, a plus b था, plus minus 1, तो यहां से क्या निकला, minus 1, minus 1, minus 2, तो हम देख रहे हैं, कि जब हम mapping बनाते हैं, इस तरह से, यहाँ x के element को रखते हैं यहाँ y के element को तो minus 1, 1 रखा तो हमारे पास इसका जो image आ रहा है तो जब x 1 था 1 था, तो image क्या था? 2, ठीक है? image क्या था? 2, 1 था तो 2 image था, इसी तरह जब minus x जो था 1 था तो y क्या आ गया? minus 2 मतलब कि 1 pre image का 2 image आ गया मतलब कि यह unique नहीं है, not a unique तो इस तरह से हमें पता चलता है कि therefore f is not a function यही दिखाना था कि function है कि नहीं तो यहाँ prove गया और भी आप example ले सकते हैं अगर लेना है तो आप ले सकते हैं कि a को 3 ले लिया और b को 4 ले लिया ठीक है तो 3 x के निकलेगा a into b तो 12 हो गया और y के निकलेगा a plus b था तो 3 plus 4 कितना हो गया? 7 इसी तरह से a को ले लिया 5 a को ले ले लेते हैं 6 और b को ले ले लेते हैं 2 तो x के निकलेगा 6 तो 12 ठीक है? और y के निकलेगा y क्या था? a plus b तो 6 प्लस 2 कितना हो गया 8 यहां अगर हम लोग mapping draw करते हैं तो देखिए जब 12 12 जो था X में था तो इसका image जो था एक बर आ रहा 7 और एक बर आ रहा 8 तो यह भी unique image नहीं हो रहा not a unique image तो इसलिए यह function नहीं है, hope समझा रही हो कि वीडियो अच्छा लगता है तो like किजिए, share किजिए अपने दोस्तों के साथ कोई doubt आता है तो comment किजिए, comment box में वीडियो अच्छा लगता है तो जादस जादस share किजिए वीडियो को ताकि motivation मिले और भी question deal किये जाए और previous year question के भी playlist बने हुए है, वहाँ जाकर जरूर आप लोग एक बर visit करें, thank you, thanks for watching